Digital anthropology जो है वो हेल्प करती है हमें समझने में कि ह्यूमन इवोल्यूशन जब हुआ है अभी, तो उसमें जो वेरियस डिजिटल टेक्नोलॉजीज़ जो हमने पिछले 20-30 साल से देखी हैं उसका क्या इम्पैक्ट रहा है। तो digital anthropology दो वर्ड हैं, digital and anthropology. Anthropology is जो ह्यूमन हम इवॉल्व हुए हैं, हमारे एंसेस्टर से अभी तक कैसे हुए हैं, एंड digital anthropology है कि उन डिजिटल टेक्नोलॉजीज़ को उस पर क्या इम्पैक्ट पड़ा है। तो अब कहीं एक बहुत ही क्विक तरीके से समझें, जैसे पहले हमारे एंसेस्टर जो थे वो शायद खेती ज़्यादा करते थे, एग्रीकल्चर पे थे। फिर इलेक्ट्रिसिटी आई तो उसके बाद कुछ फैक्ट्रीज बनने लगी, स्टीम पावर, इलेक्ट्रिसिटी, कार, तो ऐसे इवोल्यूशन होता गया। उसके बाद फ़ोन लाइंस आई, उसके बाद कंप्यूटर आया, और अब जो है मैं बोलूँगा कि उसके आगे का भी फेस आ गया है, various digital technologies, the emergence of social media. तो उससे बहुत सारी हमारी हैबिट्स चेंज हो गई हैं। जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं, कई साल पहले जो हमारे पास जो कैमरा होता था वो एक नॉर्मल एक कैमरा होता था। आप कहीं पे जाते थे तो किसी को बोलते थे कि फ़ोटो आपके लिए क्लिक कर दे। पर अभी क्या आपकी हैबिट हो गई है, आपके पास फ़ोन होगा, स्मार्टफोन होगा, उससे आप सेल्फी लेते हैं। और फ़ोटो लेना is like a sort of daily affair. पहले वो शायद किसी कोई स्पेशल ओकेज़न होता था या आप कभी जाते थे तो फ़ोटो खींचते थे। अभी फ़ोटो खींचने के लिए जाते हैं आप, तो ये डिफरेंस है। पहले आप जब कहीं जाते थे, ट्रैवल करते थे तो फ़ोटो खींचते थे, अभी फ़ोटो खींचने के लिए जाते हैं क्योंकि बहुत सारे सोशल मीडिया इंक्लूडिंग इंस्टाग्राम या बहुत सारे जो प्लेसेस हैं जिन्होंने फेमस कर दिया है कुछ प्लेसेस को, तो लोग उन जगह पे जाकर केवल फ़ोटो क्लिक करके बस वो आ जाते हैं। आप ने बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल देखे होंगे इस कंट्री में और डिफरेंट कंट्रीज़ में कुछ कुछ प्लेसेस होते हैं जो कि जहाँ पे एक फ़ोटो उनका बहुत अच्छी से आती है, तो वो लोग केवल उस प्लेस पे जाने का फ़ायदा केवल यही है कि वहाँ पे आप फ़ोटो क्लिक करके वापस आ जाते हैं, या किसी रेस्टोरेंट पे आप जाते हैं तो फ़ोटो क्लिक करके आ जाते हैं। या दूसरी आपने एक हैबिट देखी होगी, कुछ खाना अच्छा सा आया तो खाना खाने के पहले उसकी एक फ़ोटो खींची गई, उसे आपने सोशल मीडिया पे डाला। पहले ये सब हैबिट्स नहीं थी, मतलब तो ये हैबिट्स हमारी जो चेंज हुई हैं, these are through digital technologies. क्या ये अच्छी हैं या बुरी हैं? I will say ये हमारे ऊपर है कि हम इसको कैसे यूज़ करते हैं, क्योंकि हर चीज़ जो है वो आपको एक ऑप्शन देती है।
इन the sense पहले जैसे आपको न्यूज़ जो है वो केवल न्यूज़पेपर से मिलती थी, मैगजीन से मिलती थी, फिर रेडियो से मिली, टीवी से मिली। आजकल शायद आप various social media, be it YouTube, Twitter या जो कुछ भी आप न्यूज़ चैनल फॉलो करते हैं तो आप उनसे पता लगाते होंगे। टीवी पे शायद न्यूज़ देखना कम हो गया होगा, शायद इक्विवेलेंट वो चैनल आप यूट्यूब पे ही देखते होंगे। और न्यूज़पेपर की भी उसी टाइप से जो मैं बोलूँगा रिलेवेंस है वो थोड़ी कम हो गई है, क्योंकि लोग ऑनलाइन तुरंत वो न्यूज़ देखना चाहते हैं। पहले जो है न्यूज़पेपर आता था, उस न्यूज़ को लेकर नेक्स्ट डे को लेकर आता था। अभी कोई इवेंट हुआ है तो उसके बारे में आपको तुरंत through various social media sites वो चीज़ें पता लग जाती हैं। तो एक तरह से इससे क्या हुआ है कि जो मैं बोलूँगा लोगों के बीच का एक डिस्टेंस था वो शायद एक कम हो गया है, या दूसरे में भी वो बोल सकते हैं शायद वो डिस्टेंस बढ़ गया है, क्योंकि कई जगह पे ऐसा होता है कि आप अपने पड़ोसी को नहीं जानते, लेकिन आप वेरियस सोशल मीडिया साइट भी through Facebook, Instagram and all के थ्रू बहुत सारे और लोगों के साथ चैट करते हैं जो कि आपसे माइल्स अवे रहते हैं। तो इस टाइप से बहुत सारी और चीज़ें। Now the whole point is, ये वीडियो इसके बारे में नहीं है कि क्या ये चीज़ अच्छी है कि नहीं है। This video is all about कैसे हमारी हैबिट्स चेंज हुई हैं। जैसे मैंने बोला फ़ोटो क्लिकिंग की हैबिट्स चेंज हुई हैं, न्यूज़ कंजम्पशन की हैबिट्स चेंज हुई हैं। सिमिलरली अभी किसी चीज़ की मार्केटिंग करनी होती है तो now by default it's like digital marketing. पहले आपने देखा होगा काफ़ी बिल बोर्ड्स होते थे, लगते थे, होर्डिंग्स लगती थी, या न्यूज़पेपर में उसका ऑफलाइन में ऐड आता था। उसके बाद टीवी पे वो ऐड आने शुरू हुए, पर अब वो चीज़ें कम होकर ऑनलाइन पे वो चीज़ें काफ़ी आ गई हैं और उसी से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें SEO की होती हैं, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन की। आपका जो आर्टिकल है, आपका जो वीडियो है, आपका जो सॉन्ग है आपने डाला है, वो जब कोई सर्च कर रहा है तो टॉप पर आए, उस पर बहुत ज़्यादा क्लिक हों। और एक तरह से वो लोगों में एक ऑब्सेशन सा बना दिया है कि लोग वो जो कुछ भी फ़ोटो या पोस्ट डालकर और कई बार चेक क्या करते हैं कि उस पर कितने लाइक हुए, कितने क्लिक हुए। एंड कई बार वो पीयर्स में भी ये वो चेक क्या करते हैं, क्या तुमने मेरी वो पोस्ट देखी थी, तुमने मेरी पोस्ट लाइक की या नहीं लाइक की। कन्वर्सेशन उस टाइप से चेंज हो जाएंगे। आप कहीं ट्रेन पे जा रहे होंगे तो देखेंगे कि सभी लोग शायद पहले जहाँ आपस में बात करते थे, अब सब लोग मोबाइल पे ही जुटे रहते हैं। तो again these are the changes which has happened जो कि टेक्नोलॉजी ने इंड्यूस किए हैं। कुछ और भी एक और एग्जांपल मैं यहाँ पे लेना चाहूँगा जो कि काफ़ी रिलेवेंट हो जाता है।
जैसे because of the various platforms, उस पर आपने अपना आईडी बनाया हुआ है, be it LinkedIn, be it Facebook, Instagram, और उस पर आप चीज़ें पोस्ट करते हैं तो उस हिसाब से आपकी एक हिस्ट्री बनती जाती है। तो टुमारो कहीं आपको किसी कोई एक बिजनेस को आप अप्रोच कर रहे हैं या किसी एक पर्सन को अप्रोच कर रहे हैं फॉर टेकिंग their services, पहले आप उसको ये हमेशा जानने की कोशिश करते हैं कि उसने और क्या क्या काम किया है। Now you can always go to the let's say the LinkedIn या फेसबुक या इंस्टाग्राम, और आपको पता लग जाएगा कि ओवर the years उसने क्या क्या काम किया है, किस टाइप की पोस्ट डाली हैं। क्योंकि उन पोस्ट को टेम्पर करना काफ़ी मुश्किल काम है, तो मैं अज्यूम कर रहा हूँ कोई इस टाइप से बहुत ज़्यादा काम नहीं करेगा, या 99% जो लोग डालते हैं, तो कहीं हम एक प्लेटफॉर्म लें लिंक्डइन, तो कहीं कोई पर्सन जो है पिछले 4-5 साल से पोस्ट डाल रहा है, नाउ कहीं आप उसके साथ कनेक्ट होते हैं और वो बताता है कि he is good in field ABC। आप हमेशा उसके प्रोफाइल पे जाके देख सकते हैं कि उसने किस टाइप की पोस्ट डाली है ओवर the years. पहले ये चीज़ पॉसिबल नहीं थी, either that person has to sort of give you those physical document, but आप अभी इन चीज़ों को जाकर अपने आप ही वेरीफाई कर सकते हैं कि क्या रियली में उसने जो कुछ भी बोल रहा है उस टाइप से काम किया है, उस टाइप की पोस्ट डाली थी, उस टाइप के सॉन्ग्स बनाए थे, उस टाइप का जो कुछ भी ब्लॉग लिखे थे। तो एक तरह से ये चीज़ आपको एक एडवांटेज भी दे रही है, क्योंकि आपको बाकी लोगों की हिस्ट्री एक तरह से पता लग रही है, in the sense wherever they are sharing that. तो these are the things which are have change our behaviour. And apart from that there are various other cases, जैसे कोई आपको होटल की बुकिंग करनी होती है तो you need not go through any broker. I remember the time when हम लोग किसी और सिटी में जाने का होता था तो एक ब्रोकर के पास जाते थे जो कि बताता था यहाँ पे ये होटल है, उससे बुक कर लें और whatever it is. Now of course वो सब चीज़ें आप ऑनलाइन बुक कर देते हैं, I will say within the minutes, and those are things are there on your finger tips. आप कंपेयर कर सकते हैं, रेटिंग देख लेते हैं, उससे आपको पता लग जाता है, एक गुड आइडिया लग जाता है कि वो होटल कैसा है, कहाँ पर है, और फिर आप उन होटल्स को बुक कर लेते हैं। तो it has also impacted the job, the nature of the job of various people, क्योंकि पहले कई लोग का जो होता था वो शायद एक ब्रोकरेज का जो उनका काम होता था, let's say for booking the hotels, वो शायद अब चला गया है, उसकी जगह कुछ इन प्लेटफॉर्म ने रिप्लेस कर दिया है। और इसी टाइप से बहुत सारी और भी शेयरिंग इकोनॉमी, जिसके एग्जांपल चाहे हम ऊबर ले सकते हैं या स्विगी जोमेटो ले सकते हैं, जो कि आपको एक प्लेटफॉर्म इकोनॉमी, शेयरिंग इकोनॉमी, तो all those new things has come up. And digital anthropology आपको हेल्प करती है इन चीज़ों को समझने में कि लोगों का माइंडसेट क्या है। Now before I conclude, the important thing is last 2-3 years में we all must have use ChatGPT और must have heard of it. तो अभी जो कंटेंट लिखना है, कंटेंट बनाना है, कंटेंट एडिट करना है, ये जो चीज़ें जो कभी बोली जाती थी काफ़ी डिफ़िकल्ट हैं, अभी with the help of these tools this has Given you big push. Again, this is let's say 50 year ago or 100 years ago, if somebody has said कि वो शायद 10 चैप्टर जो हैं या कुछ let's say 10,000 words within 1 hour produce कर सकता है, that was like sort of very difficult thing. But now with these tools, which can be ChatGPT or other tools equivalent of like that, it can be done, ऐसा लिखा जा सकता है। तो ये आपको अगेन एक तरह से प्रोडक्टिविटी में हेल्प कर रहा है, क्योंकि आप चाहे कोडिंग कर रहे हो, आप कोई बुक लिख रहे हो, आप कुछ और स्टोरी बना रहे हो, आपको आइडियाज़ लेने हैं, तो ये टूल्स आपको हेल्प कर रहे हैं, जो कि चीज़ें पहले शायद अवेलेबल नहीं थी। तो again this is impacted the way we work personally और प्रोफेशनली। तो होपफुली आपको ये digital anthropology पे ये चीज़ अभी समझ में आया होगी कि कैसे हमारी लाइफ, हमारी हैबिट्स चेंज हुई हैं विद digital technology, और digital anthropology हेल्प करता है इसको समझने में कि कैसे हमारा आगे इवोल्यूशन होगा और हो सकता है। तो कहीं आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और इसके बारे में और पढ़ना है तो आप मेरे वेबसाइट www.raktimsingh.com पे पढ़ सकते हैं। Thank you.